भाई और बेनों बाजपा सरकार का ये इतिहास है ये परंपरा है बाजपा सरकार जो संकल्प लेती है उसे पूरा करके दिखाती है ये हमारी ही सरकार है जितने गन्ना किसानों को पहले के मुकाबले कहीं जादा का भुक्तान किया है गन्ना किसानों को जितना पैसा पहली की सरकारों के दस साल में मिला था उससे जादा राशी योगी जी की सरकार ने उन्हें दी है हम गन्ना किसानों को एक और परेशानी से मुक्ती दिलाने का स्थाई उपाई भी कर रहे हैं क्योंकि ऐसी समस्या है हर बार आए राजनीती चलती रहें और किसान बेचरा ये राजनेतावपन निर्फर रहे हम किसान को भी आत्मन निर्फर बनाना चाहते हैं गन्ने किसान की ताकत बढ़ाना चाहते हैं हमारे गन्ना किसानों के सामने एक ऐसी समस्या होती है कि चीनी की किमत कम हो या फिर चीनी मिले बंद हो तो गन्ना किसान सबसे पहले परिशान हो जाता है दुनिया के बाजार में चीनी की पैदावर बढ़ जाए तो भी भारत में चीनी कारखाने चीनी की पैदावर से डरते हैं कारखाने बंद करते हैं गन्ना किसान को परेशानी होती है अनेक प्रकार की चुनोतियां चीनी का वैस्विक बाजार उपर निचर हो जाए तो मुसिबत गन्ना के किसान को हमारे के यहां के चीनी के उत्पादन कम अधिक हो जाए गन्ना किसान को परेशानी हमारे चीनी कारखाने चले या बंद रहे गन्ना किसान को परेशानी इस चुनवती से निपटने के लिए हमारी सरकार एक बड़े विजन के साथ स्थाई उपाई के रास्ते पर इस पूरे क्षेत्र को ले जाने के लिए काम कर रही है गन्ना किसानों के हितों को ध्यान मग रखते हुए अब गन्ने से सिर्फ चीनी बने ऐसा नहीं चीनी न बने तो गन्ना किसान परेशान हो जाए ऐसा नहीं दुनिया में चीनी की मांग कम हो जाए और चीनी पैदा करना वाले चीनी पैदा करना बंद कर दे तो गन्ना किसान परेशान हो जाए ऐसी सिती से बाहर निकालने के लिए अब गन्ने से जब जरूरत पड़ेगी तब चीनी बनाएंगे जब जरूरत पड़ेगी तब इथेनॉल बनाएंगे लेकिन गन्ने किसान को परेशानी नहीं आने देंगी और इसके लिए बहुत बड़ा भियान चल रहा है कि ये गन्ना किसानों को लाब भी दे रहा है और उनकी आर्थिक वबस्ता को एक गारंटी देता है शुरक्षा देता है मुझे खुसी है योगी जी ने ताबर तोब इसकाम में मेरी मदद की और भारत सरकार जो मिशन लेकर के चल रही थी योगी जी कंदे से कंदा लेकर के मिला करके मेरे साथ चले और इतने कम समय में यूपीस को 12,000 करोर रुपिय गन्ये से जो इथेनोल बना ना 12,000 करोर रुपिया इथेनोल से मिले है गन्या किसान को सुरक्षा दे रहे है और मेरे गन्या किसान भाईयो मेरे उत्तर प्रदेश के नवजवानो मेरे शब्द लिख करके रखिये आने वाले दिनों में ये मामला बारा हजार करोड़ा टकने वाला नहीं है ये रासी और बढ़ने वाली है और इससे गन्ना किसानों की आमदनी में भी वुर्द्धी होगी और उनकी समस्याओं का स्थाई समादान निकलेगा यूपी में जो पहले सरकारे रही वो इस तरह का भीजन लेकर काम करही नहीं सकती थी कारण कारण परिवारवाद परिवार चे बहार देखना ही नहीं सोचना ही नहीं आपकी चिंता कभी करनी ही नहीं सब कोच माफियाओं के भरो से चलाते रहना भाईयो भेनो हम स्थाई समाधान के लिए कदम उठाते हैं हम स्थाई समाधान के लिए रास्ते खोचते हैं हम हैं अंदुस्तान के हर गाउं को हर किसान को हर नागरिक को आत्मसम्मान के साथ जीने देगा अउसर देने के लिए काम कर रहे हैं